Hello दोस्तों, today's first idiom is take the plunge, meaning to make a decision after thinking about it for a long time. आप किसी चीज़ के बारे में काफ़ी सोच समझ कर, विचार कर डिसीजन लेते हैं तो हम यूज़ करते हैं take the plunge. Example, if you want to start your business then you will have to take the plunge. यदि तुम अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हो तो तुम्हें काफ़ी सोच समझ के डिसीजन लेना पड़ेगा, सब कुछ प्लान करके अच्छे से। Take the plunge. They are finally taking the plunge and getting married. Finally उन्होंने सोच समझ के डिसाइड कर लिया है और अब दोनों शादी कर रहे हैं। I took the plunge and finally shifted to Delhi. आखिरकार मैंने डिसाइड कर लिया, काफ़ी सोचा समझा और आखिर में डिसाइड कर लिया और मैं दिल्ली शिफ्ट हो गया हूँ। तो टेक the plunge का सेंस इस तरह हम यूज़ करते हैं सेंटेंस में। Next idiom is to go the extra mile, meaning to make more efforts than is expected of you. जितना हमसे एक्सपेक्ट की जाती है या जितना हम जनरली करते हैं, जितने एफर्ट्स, हम उससे ज़्यादा जाकर, उससे आगे जाकर कुछ एक्स्ट्रा करें, कुछ स्पेशल एफर्ट्स डालें, then we can say to go the extra mile. Example, I can go to extra mile to help my friends. मैं अपने दोस्तों की सहायता करने के लिए एक्स्ट्रा माइल जा सकता हूँ, यानी कि कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स कर सकता हूँ। If you want the promotion then you will have to go the extra mile. यदि तुम प्रमोशन चाहते हो तो तुम्हें एक्स्ट्रा माइल जाना पड़ेगा, तुम्हें कुछ स्पेशल एफर्ट्स देने पड़ेंगे, अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। You have to go to the extra mile. If you are willing to go the extra mile at work, you are bound to get noticed and grow professionally. यदि तुम अपने जॉब में, अपने काम पर विलिंग हो गो the extra mile, ज़्यादा एफर्ट करने के लिए विलिंग हो, तो डेफिनेटली तुम्हें नोटिस किया जाएगा और तुम प्रोफेशनली ग्रो करोगे। If you are willing to go the extra mile at work, you are bound to get noticed and grow professionally. Next idiom is under the weather. Under the weather का मीनिंग है you feel slightly इल और you can say not in good health. जब आप थोड़े बीमार हो तो you can say I am under the weather, तबीयत खराब हो जाना थोड़ी बहुत। एग्जाम्पल देखते हैं। The player was under the weather yet he decided to play for his team. जो प्लेयर था उसकी हालांकि तबीयत ठीक नहीं थी, he was under the weather, फिर भी उसने टीम के लिए खेलने का डिसाइड किया।
She had to cancel her date as her father was under the weather. उसको डेट पर जाना था, उसका प्लानिंग था पहले से कुछ डेट का, बट उसे वो कैंसिल करनी पड़ी क्योंकि उसके फादर बीमार थे। She had to cancel her date as her father was under the weather. I noticed that the cat was looking a little under the weather. मैंने नोटिस किया कि जो कैट है वो थोड़ी बीमार लग रही है। The cat was looking a little under the weather. Next idiom is better late than never. इससे हिंदी में मिलते जुलता मुहावरा है देर आए दुरुस्त आए। Meaning it is better to do something late than to never do it at all. कि हम किसी काम को कभी ना करें उससे अच्छा है लेट ही कर लें, लेट सही बजाय ना करने के, देर आए दुरुस्त आए। Example, he realised his mistake after a long time but it's better late than never. उसने काफ़ी लंबे समय के बाद अपनी गलती को रियलाइज़ किया, लेकिन चलो किया तो सही उसने, चाहे देर से किया लेकिन अपनी गलती को रियलाइज़ किया। So it's better late than never. I know it took me weeks to send the letter but better late than never. मुझे पता है कि मुझे ये लेटर भेजने में कई हफ्ते लग गए, बट चलो मैंने भेजा तो सही, न बजाय ना भेजने के finally I sent it. So better late than never. We only arrived at the game at half time but better late than never. हम गेम पर गेम देखने जा रहे थे लेकिन हम केवल हाफ टाइम निकल गया था तभी वहाँ पे पहुँचे, बट कोई नहीं, हाफ गेम तो हम देख ही लेंगे at least. So it's better late than never. Next idiom is to beat around the bush, meaning to avoid talking what is important. यानी कि किसी मेन मुद्दे पर आने की बजाय बात को गोल गोल घुमा के प्रस्तुत करना, घुमा फिरा के बात करना, बजाय सीधा पॉइंट पर आने के। To beat around the bush. Example, stop beating around the bush and tell me the truth. कि बातें घुमाना फिराना बंद करो और मुझे सच बताओ कि सच क्या है। Stop beating around the bush. Quit beating around the bush and tell me what do you want for your birthday. घुमाना फिराना बंद करो और सीधा सीधा मुझे बताओ कि तुम्हें अपने बर्थडे पे क्या चाहिए, क्या गिफ्ट चाहिए तुम्हें अपने बर्थडे पे। पॉइंट पे आओ, सीधा मुझे बताओ। Quit beating around the bush.
Don't beat around the bush and tell me frankly what you think of my proposal. कि बात को घुमाओ फिराओ मत, गोल गोल बातों को मत घुमाओ और फ्रैंकली मुझे बताओ कि तुम मेरे प्रपोजल के बारे में क्या सोचते हो। Don't beat around the bush and tell me frankly what you think of my proposal. So friends, आज की ये पांच Idioms थी एंड हमेशा की तरह आपको इन पांचों Idioms पर पांच सेंटेंस बनाकर कमेंट बॉक्स में डालने हैं। Thank you.